Hello everyone, my name is AISHWARYA MISHRA. Welcome back to my YouTube channel radiation technology. ठीक है, हमने हमारे प्रीवियस वीडियोस में स्टार्ट किया हुआ है टॉपिक DOPPLER ULTRASOUND। हमने, मैंने उस वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि व्हाट इज़ DOPPLER ULTRASOUND, कि DOPPLER ULTRASOUND क्या होता है, डॉपलर इसमें क्या, डॉपलर इफेक्ट का क्या यूज़ होता है, डॉपलर इफेक्ट होता क्या है, इसको हम मेडिकल इमेजिंग में कैसे यूज़ ले रहे हैं। अगर आपने नहीं देखा तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं उसको। हमने ये भी देखा है कहाँ कहाँ उसको यूज़ ले रहे हैं अल्ट्रासाउंड के अंदर डॉपलर इफेक्ट को। ठीक है, अब हम देखते हैं कि जो डॉपलर इफेक्ट या DOPPLER ULTRASOUND हम यूज़ ले रहे हैं उसके कई टाइप्स भी हो सकते हैं, उसको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में भी हम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये पांच टाइप का होता है: continuous wave Doppler, pulsed wave Doppler, colour Doppler, duplex scanner और स्पेक्ट्रल डॉपलर, पावर डॉपलर। ठीक है, बट आपने इनमें से किसी का भी नाम सुना होगा तो सिर्फ सुना होगा कलर डॉपलर का नाम। ठीक है, जनरली अगर हम देखें, अगर आपने रूटीन लाइफ में भी देखा है किसी की कोई डॉपलर है तो आपने कलर डॉपलर नाम सुना होगा, इनमें से किसी का नाम नहीं सुना होगा। आपने नहीं सुना होगा कि आपके, अ, पावर डॉपलर करानी है, आपने ये सुना होगा कि कलर डॉपलर करवानी है। ठीक है, तो this is the most important type of DOPPLER ULTRASOUND और ये एग्जाम में ये इंडिविजुअली भी पूछा जाता है, बाकी सब इंडिविजुअली अभी तक पूछे नहीं गए हैं, बट कलर डॉपलर इंडिविजुअली भी पूछा जाता है। लेकिन जब DOPPLER ULTRASOUND का सीधा क्वेश्चन आता है पंद्रह नंबर या बीस नंबर का, तो आपको इन सबको डिस्क्राइब करना होता है थोड़ा थोड़ा। ठीक है, कलर डॉपलर का आपके पास आठ नंबर या फिर पाँच नंबर का क्वेश्चन भी आ सकता है। ठीक है, तो this is the most important, but all these are important. Okay, so let's move on continuous wave Doppler. अब होता है कंटिन्यूस वेव डॉपलर। कंटिन्यूस से आपको एक चीज़ पता तो लग रही है, यहाँ पे कंटिन्यूस वेव डॉपलर है, यानी कंटिन्यूस वेव है, लगातार कोई वेव आ रही है। तो इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है simple and least expensive device. Simple है, बिल्कुल सिंपल इंस्ट्रूमेंटेशन होता है, कोई इसमें कॉम्प्लेक्स या फिर कोई, कोई कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म नहीं है, इसमें सिंपल है, लीस्ट एक्सपेंसिव यानी सबसे कम महंगा है, यानी सबसे सस्ता डिवाइस है, ताकि ब्लड वेस-, ब्लड वेसल, ब्लड वेलोसिटी को मेजर करने के लिए, यानी जो हमारे ब्लड फ्लो हो रहा है, रक्त प्रवाह हो रहा है, उसका क्या वेग है, उसको मेजर करने के लिए सबसे सस्ती डिवाइस है ये। ठीक है, इसमें क्या होता है, टू ट्रांसड्यूसर्स रिक्वायर्ड, इसके अंदर दो ट्रांसड्यूसर रिक्वायर्ड होंगे, एक जो कि अल्ट्रासाउंड को, अ, ट्रांसमिट कराएगा, तो बॉडी के अंदर संचरित करवाएगा, दूसरा जो वापस आने वाले इकोज को रिसीव करेगा। ठीक है, कि यानी इसके अंदर क्या हुआ है कि इसके अंदर हमने यूज़ किए हैं दो, या तो हम इसको में यूज़ कर सकते हैं दो ट्रांसड्यूसर, जिसमें से एक तो ये क्या होगा, ये बॉडी है, एक तो इसके अंदर इसने अल्ट्रासाउंड को भेजी है। ठीक है, और यहाँ से आने वाली, मान लीजिए यहाँ पे आकर के इस टिश्यू से टकराई, तो इससे आने वाली, अ, जो इको होगी या फिर रिफ्लेक्टिंग जो अगर आप साउंड बोलते हो तो इसको ये रिसीव करेगा, ये वन नंबर एंड ये टू नंबर। बट समटाइम्स क्या होता है कि आपको ज़रूरी नहीं है आप दो अल्ट्रासाउंड यूज़ करो, पर इसको सिंपल बनाने के लिए क्या करते हैं, एक ही ट्रांसड्यूसर के अंदर इसमें दो क्रिस्टल लगा देते हैं। ठीक है, तो और स्लोप पे लगाते हैं इस टाइप से, जैसे ये अल्ट्रासाउंड है ना, तो इस टाइप से लगाते हैं। ठीक है, कि यहाँ पे एक है और यहाँ पे एक है, स्लोप थोड़ा इंक्लिनेशन पे, थोड़ा स्लोप पे, ढलान पे लगाया जाता है एक दूसरे से। ठीक है, यहाँ से ये ट्रांसमिट हो रही है और यहाँ से ये रिसीव होगी, तो एक ही ट्रांसड्यूसर दोनों काम करेगा, रिसीवर का भी और ट्रांसमीटर का भी। ठीक है, ये भी यूज़ कर सकते हैं हम और ये भी यूज़ कर सकते हैं, but this is the most simple way. ठीक है, तो हमने एक ट्रांसड्यूसर यूज़ किया जिसके अंदर एक साइड का जो हिस्सा है वो ट्रांसमिट कर रहा है अल्ट्रासाउंड को, दूसरी साइड का हिस्सा जो है रिसीव कर रहा है। ठीक है, अब इसमें क्या हो रहा है कि आपने क्या कर दिया, ये हो गया two transducer required, one transmitting the incident ultrasound, incident ultrasound transmit कर रहा है and the other detecting the echoes. ठीक है, इको का मतलब अब मैंने आपको बताया था प्रतिध्वनि, कि ये साउंड आई यहाँ पे आई और ये वापस से टकरा करके जब जाएगी इसको क्या कहते हैं, इको। ठीक है, प्रतिध्वनि, ध्वनि दोबारा आई तो उसको क्या कहते हैं, प्रतिध्वनि। ठीक है, sometimes only one transducer act as source and receiver of ultrasound. ठीक है, next the recording echoes are amplified. अभी जो इको हमको मिल रही है हमने उसको एम्पलीफाइड कर लिया, यानी जो एम्पलीफाइड, एम्पलीफाइड का मतलब क्या होता है, इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया है। मान लीजिए आपको इस ये आयाम में मिल रहा है तो आपने इसको अगर एम्पलीफायर में डाला, एम्पलीफायर, एम्पलीफाइड के, एम्पलीफाइड का मतलब होता है वर्धक, आवर्धक। ठीक है, आवर्धक मतलब बढ़ा दिया उसके आयाम को, तो ये एम्पलीफाई करके इसको इस टाइप में लिया आएगा। ठीक है, तो जो रिकॉर्डिंग इकोज आई है हमारे पास में उनको हमने एम्पलीफाइड कर लिया है और फिर इसकी फ्रिक्वेंसी को कंपेयर किया है इंसिडेंट फ्रिक्वेंसी से कि अब जो इको आई है उसकी फ्रिक्वेंसी को हमने किससे कंपेयर किया है, जो हमने बीम भेजी थी उसकी फ्रिक्वेंसी से, उसकी आवृत्ति से हमने कंपेयर किया है। क्यों कंपेयर किया है? ताकि हमें डॉपलर शिफ्ट मिल सके। मैंने मेरे प्रीवियस वीडियो में बताया था आपको कि डॉपलर शिफ्ट क्या होती है। डॉपलर शिफ्ट में होता है कि जो आपतित फ्रिक्वेंसी यानी जो आपने दी है फ्रिक्वेंसी इंसिडेंट है वो, और जो दोबारा आपको मिल रही है जो इको की फ्रिक्वेंसी, उन दोनों का जो अंतर होता है उसे हम कहते हैं डॉपलर शिफ्ट, और उसी से हमें डॉपलर फ्रिक्वेंसी मिलती है जिससे कि हम लोग जो इमेज मिल सकती है हमको जिससे। ठीक है, तो डॉपलर शिफ्ट को देखने के लिए हमने क्या किया है कि जो इस इको की फ्रिक्वेंसी को कंपेयर किया है इंसिडेंट फ्रिक्वेंसी से। ठीक है, जिससे कि हमको क्या मिल जाएगा, डॉपलर शिफ्ट मिल जाएगा। An audio amplifier converts the Doppler shift frequency to an audible sound. अभी जो एक ऑडियो एम्पलीफायर, ऑडियो एम्पलीफायर क्या होगा, वो क्या करता है कि जो डॉपलर शिफ्ट की जो फ्रिक्वेंसी है उसको एक ऑडिबल साउंड में कन्वर्ट कर देगा। A recorder tracks the frequency spectrum as a function of time. एक इंपॉर्टेंट बात होती है कंटिन्यूस वेव डॉपलर की कि इसमें क्या होता है ना कि आपको कोई इमेज नहीं मिल रही है, कोई एनाटॉमिकल इमेज नहीं मिल रही है। ऐसा नहीं है कि आपने एब्डोमन का लिया तो आपको जैसे हम अल्ट्रासाउंड में इमेज देखते हैं ना इस टाइप से इमेज नहीं मिल रही है, इसके अंदर आपको मिलेगा ग्राफ, स्पेक्ट्रम मिलेगा। ठीक है, और ये स्पेक्ट्रम किस किस के बीच में होगा, फ्रिक्वेंसी और टाइम के बीच में, कि किस टाइम पे कितनी कितनी क्या इसकी फ्रिक्वेंसी है। तो इसके अंदर वो ये कौन रिकॉर्ड करेगा, उसे हम कहते हैं रिकॉर्डर। सिंपल है, समझ में आया कंटिन्यूस वेव डॉपलर में क्या हो रहा है कि सबसे पहले तो इसमें कंटिन्यूसली वेव निकल रही है। ठीक है, कंटिन्यूसली वेव निकल रही है, सिंपल इंस्ट्रूमेंट है, एक ट्रांसड्यूसर आप ट्रांसमिट के लिए लगा दिया, एक ट्रांसड्यूसर आपने रिसीवर के लिए लगा दिया, या फिर एक ही ट्रांसड्यूसर में दोनों चीज़ें हमने प्रोवाइड करवा सकते हैं। इसके अलावा इसमें से वे, वेव गई, इंसिडेंट आई, इंसिडेंट गई और रिफ्लेक्टिंग आई, यानी इको हमको मिली। इस इको की फ्रीक्वेंसी हमने पहले वाली की फ्रीक्वेंसी से कंपेयर कर ली, डॉपलर शिफ्ट मिल गया। डॉपलर शिफ्ट को डॉपलर शिफ्ट को हमने ऑडियो एम्पलीफायर में करके ऑडिबल साउंड भी ले सकते हैं। इसके साथ ही साथ हमने उसकी क्या बोलते हैं रिकॉर्ड भी कर ली, फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम बना लिया फ्रीक्वेंसी और टाइम के बीच में, जिससे कि हमें इसकी फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी। तो हमें इससे वेलोसिटी हम लोग काउंट कर लेंगे। ठीक है, तो नो एनाटॉमिकल इमेज फॉर्म्ड, कोई एनाटॉमिकल इमेज हमको इसमें नहीं मिली है। Ultrasound is always on, this is the most important thing from thing of continuous wave Doppler, कि इसमें क्या अल्ट्रासाउंड हमेशा ऑन है, जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है C W D continuous wave Doppler, तो अल्ट्रासाउंड हमेशा ऑन है, ठीक है। तो आपको इसमें इतना ही ध्यान रखना है कि what is continuous wave Doppler. Continuous wave Doppler में आपने कंटिन्यूस वेव यूज़ की है, तो एक ट्रांसड्यूसर का एक पार्ट उसको वेव को ट्रांसमिट करेगा, रिसीव करेगा, रिकॉर्डिंग इको आएगी, उसमें से उसकी फ्रीक्वेंसी को पहले वाले से कंपेयर करेगा, डॉपलर शिफ्ट निकलेगा, डॉपलर शिफ्ट से आपने उसको रिकॉर्ड कर लेंगे, फ्रीक्वेंसी वर्सेस टाइम का हमने ग्राफ बना लिया, उसी ग्राफ से हम लोग उसकी वेलोसिटी को मेजर कर लेंगे, ठीक है। तो ये होता है कंटिन्यूस वेव डॉपलर। तो अब इसमें क्या है, अब एप्लीकेशंस देखते हैं कि हमने इसको कहाँ कहाँ यूज़ लिया है, कहाँ कहाँ इसको अप्लाई कर सकते हैं कंटिन्यूस वेव डॉपलर को। तो सबसे पहले सुपरफिशियल स्ट्रक्चर्स में, कि इसमें ये क्या कहाँ यूज़ हो रहा है कंटिन्यूस कंटिन्यूस वेव डॉपलर, जहाँ पर सुपरफिशियल सतही जो स्ट्रक्चर्स हैं, सतही संरचनाएं वहाँ पे यूज़ करते हैं, जैसे कि कैरोटिड आर्टरी में। कैरोटिड आर्टरी जो आपके गले के पास मिलती है, जो कैरोटिड आर्टरी होती है नेक में मिलती है, ये सुपरफिशियल होती है, तो इसमें क्या ऐसा ब्लड फ्लो है, इसके इसमें जो ब्लड फ्लो हो रहा है उसकी क्या वेलोसिटी आप इससे निकाल सकते हो। ऐसे ही लिम्ब की आर्टरीज जो है हमारे अपर लिम्ब लोअर लिम्ब में जो आर्टरीज मिलती है उसमें निकाल सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ है, use to monitor fetal heart beat. Heart beat अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जब कोई भी आपने डॉपलर शिफ्ट निकाला है, आप उसको ऑडियो एम्पलीफायर की मदद से आप उसको ऑडिबल साउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से अपन फीटल हार्ट बीट को भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो फीटल हार्ट बीट आपने फिर वो डॉपलर शिफ्ट निकाल लिया, फिर उसको ऑडिबल साउंड में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो आपको उसमें से जो मशीन है उसके अंदर से आपको मतलब धक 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 की जो फीटल हार्ट बीट है उसकी वॉइस भी सुनाई देगी आपको, ठीक है। अब इसके एडवांटेज क्या है, क्या क्या एडवांटेज है। सिंपल इंस्ट्रूमेंटेशन है कि ज़्यादा उपकरण इसमें कॉम्प्लेक्स नहीं है, सिंपल है, क्वालिटी अच्छी है, नो अलाइजिंग। नो अलाइजिंग का मतलब क्या होता है, सबसे पहले अलाइजिंग जो होता है वो होता है कि किसी मिस आइडेंटिफिकेशन ऑफ सिग्नल, कि सिग्नल्स का आपने मिस आइडेंटिफिकेशन कर लिया कि वो सिग्नल किसी और चीज़ का था, आपने उसको किसी और चीज़ में ले लिया है, ठीक है। बट इसमें क्या है, नो अलाइजिंग, इसमें ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा है, ठीक है। कंटिन्यूस वेव है, आपको सीधा इको मिल रही है, कोई कोई इसमें मिस मिस आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाएगा ज़्यादातर। Low noise signal, low noise signal मतलब जैसे कि अपने को पता है नॉइज सिग्नल क्या होता है, noise signal to noise ratio आपको पता है क्या होता है, कि इसमें क्या होता है कि नॉइज मतलब कॉन्ट्रास्ट वगैरह में डिफरेंसेस आना, ठीक है। वैसे अपने नॉर्मल भाषा में नॉइज़ का मतलब शोर होता है, बट अपनी रेडियोग्राफी में, रेडियोलॉजी में क्या है, नॉइज़ का मतलब जो कॉन्ट्रास्ट में या फिर इमेज में जो भी आर्टिफैक्ट्स आते हैं उसको कहते हैं। तो इसमें सबसे कम मिलेगी वो चीज़, ठीक है। इसके अलावा डिसएडवांटेज क्या है, लैक्स डेप्थ रिजोल्यूशन की आपको डेप्थ में आपको ज़्यादातर अच्छी इमेज नहीं मिलती है, आप सिर्फ सिर्फ सुपरफिशियल स्ट्रक्चर के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कंफ्यूजिंग सुपर इम्पोजिशन, कभी कभी क्या होता है कि इसमें कोई बहुत सारी जगह, बहुत जगह सारी जगह ऐसा होता है कि इसमें इतना अच्छा रिजोल्यूशन नहीं होता है कि डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाती है, तो जो चीज़ें जो ऑर्गन है वो अपने आप को अध्यारोपित होते हुए सुपर इम्पोज होते हुए आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजिंग सुपर इम्पोजिशन होता है, कभी कभी हमें ये नहीं पता चलता है कि ये सिग्नल कौन से उससे कौन से ऑर्गन से आ रहा है, सुपर इम्पोज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये होता है कंटिन्यूस वेव डॉपलर। आपने देख लिया कंटिन्यूस वेव डॉपलर में क्या होता है, कहाँ यूज़ करते हैं, क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, ठीक है।
अब जो नेक्स्ट है वो आता है पल्स्ड वेव डॉपलर, ठीक है। पल्स्ड वेव नाम से पता चला, जैसे आपने देखा था कंटिन्यूस वेव डॉपलर, उसमें कंटिन्यू थी, पल्स्ड वेव डॉपलर यानी उसमें पल्स जाएगी, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, short burst of ultrasound present, short burst, छोटे छोटे बर्स्ट मतलब छोटे छोटे पॉइंट्स आपको अल्ट्रासाउंड के मिलेंगे, आपको अल्ट्रासाउंड प्रेजेंट होएगी। जिस टाइप से मैं दिखाती हूँ, जैसे कंटिन्यूस वेव होगी तो कंटिन्यूस वेव डॉपलर का मतलब क्या होता है, इस टाइप से कंटिन्यूस वेव आई है, ठीक है, लगातार आ रही है। पल्स्ड में क्या होगा, यहाँ पे आई है, फिर यहाँ पे आई है, फिर यहाँ पे, मतलब छोटे छोटे पैकेट्स के अंदर आ रही है, कंटिन्यू नहीं आ रही, पल्स जा रही है, छोटी छोटी पल्स में आ रही है, ठीक है। तो इसके अंदर ये हो रहा है, there will be on time and off time of ultrasound की जैसे आपने देखा कंटिन्यूस वेव में हमेशा अल्ट्रासाउंड चालू रहती है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है, कभी वो ऑन होती है कभी वो ऑफ होती है, तभी तो आपको पल्स वेव मिलती है। तो इसके अंदर एक ऑन टाइम और ऑफ टाइम भी होता है, ठीक है। ऑन टाइम जो होता है यानी ट्रांसमिट टाइम, संचरित हो रहा है, संचरित होने का समय है। ऑफ टाइम मतलब receiver time, receive time, receive time मतलब अब जितने भी सिग्नल ट्रांसमिट हुए हैं, जितनी भी जो साउंड गई है, अल्ट्रासाउंड गई है, अब उसको रिसीव करने का टाइम आ चुका है, ठीक है। It provides both velocity and depth information, कि अब ये क्या करेगा, वेलोसिटी और डेप्थ दोनों की इन्फॉर्मेशन देगा पल्स वेव डॉपलर, ठीक है। It combines the C W D system, कि अब इसने क्या किया, सी डब्ल्यू डी सिस्टम यानी कंटिन्यूस वेव डॉपलर का जो सिस्टम है वो, और वेलोसिटी कंटिन्यूस वेव डॉपलर में आपने देखा था कि जो कंटिन्यूस वेव डॉपलर होता है, सी डब्ल्यू डी सिस्टम में आपको क्या मिल रही थी, वेलोसिटी आपको मिल रही थी, तो इसने सी डब्ल्यू डी को यूज़ कर लिया, ठीक है। प्लस इसने या यूज़ कर लिया है pulse echo system. Pulse echo system से इसको क्या मिल जाएगा, इसको मिल जाएगी डेप्थ। पल्स इको सिस्टम से डेप्थ कैसे मिलेगी ये मैं आपको अच्छे से बताऊंगी, बट सी डब्ल्यू डी से वेलोसिटी मैंने बता चुकी, सी डब्ल्यू डी में हमें वेलोसिटी तो मिल ही रही थी, पल्स इको सिस्टम में आपने ऐड कर दिया। पल्स इको सिस्टम में मतलब क्या हुआ, किसी धीरे छोटी छोटी आपने अल्ट्रासाउंड भेजी पल्स के अंदर, फिर वो जब इको आई, मान लीजिए आपने एक एक माइक्रो सेकेंड के लिए एक पल्स भेजी यहाँ पे, ठीक है, फिर उसके बाद में जब इसकी इको आई तो आपने इसको मशीन को रोक दिया और, और कहीं पे भी नहीं गई, ये सिर्फ इसी जगह गई है, तो ये इको आई। फिर मान लो दूसरी भेजी, दूसरी की यहाँ से आ रही है इको, इस जगह से इको आ रही है, उसकी इको की लोकलाइजेशन कर लेंगे, तो इससे हमें डेप्थ पता चलती जाएगी कि हम कितने कितने डेप्थ पे जा रहे हैं और ये ऑर्गन जो जिससे इको आ रही है वो कितनी डेप्थ पे प्रेजेंट है। तो इस तरीके से आपने C W D plus pulse echo system को मिक्स कर दिया, कंबाइन कर दिया, तो आपको वेलोसिटी प्लस डेप्थ इसके अंदर दोनों मिल जाएंगी, ठीक है। It uses one transducer in pulse echo format. अब इसमें क्या हो रहा है कि सिर्फ एक ट्रांसड्यूसर इसको यूज़ कर रहा है, ठीक है, क्यों इसमें, क्योंकि अब इसमें है, ऐसा तो है नहीं जैसे कंटिन्यूस वेव डॉपलर में था कि अल्ट्रासाउंड हमेशा ऑन रहेगी, ट्रांसमिट भी उसी टाइम करना है, रिसीव भी उसी टाइम करना है। इसमें क्या एक ट्रांसड्यूसर काफ़ी है कि इसने पहले ट्रांसमिट कर दी है, ठीक है, उसके बाद में आराम से ये जब तक इसने ट्रांसमिट की तब तक इसका ऑन टाइम है, फिर ये ऑफ टाइम मतलब जब अल्ट्रासाउंड ट्रांसमिट होना बंद हो जाएगी तो रिसीव करना स्टार्ट कर देगा। तो सिर्फ एक ट्रांसड्यूसर इसके अंदर बहुत ज़्यादा होगा, बहुत काफ़ी होगा, ठीक है। द एस पी एल, अब ये आपको समझना है what is the S P L. S P L spatial spatial pulse length is much longer for accurate determination of frequency shift. कि S what is the S P L, कुछ बच्चों को पता होगा, कुछ स्टूडेंट्स को पता होगा ऑलरेडी कि S what is the S P L, ठीक है, ये बेसिक नॉलेज है, बट मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। एस पी एल मतलब क्या होता है, स्पेटियल पल्स लेंथ। अब आपको पता चल रहा है इस पर पल्स लेंथ मतलब जो भी आपकी ये पल्स आई है, ठीक है, ये कितनी लेंथ की है, है ना, कितने इसके अंदर नंबर, नंबर ऑफ साइकिल्स है और कितनी इसकी वेवलेंथ है। एसपीएल का मतलब होता है नंबर ऑफ साइकिल्स, कि जैसे एक दो, पूरा दो साइकिल आ रहे हैं इसके अंदर, number of cycles into wavelength, कितनी इसकी वेवलेंथ है। तो इसको हम क्या कहते हैं, S P L, spatial pulse length, ठीक है। ये स्पेटियल पल्स लेंथ जितनी सही हो, इसके अकॉर्डिंग हम इसको फ्रीक्वेंसी शिफ्ट निकालेंगे कि इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है, ठीक है। The depth selectivity is achieved by an electronic gate window. मतलब अब इसके अंदर मैं आपको एक चीज़ समझा रही हूँ, इसको अच्छे से देखना कि कंटिन्यूस वेव डॉपलर जो होता है उसके अंदर कंटिन्यूस वेव जा रही थी, ठीक है, सारे ऑर्गन्स का आपको पता चल रहा था, इसीलिए हमें सुपर इम्पोज्ड, जो अध्यारोपित हमको, अ, संरचनाएं मिल रही थी, जो कि इसमें मैंने डिसएडवांटेज भी बताया कि इसमें सुपर इम्पोज होता है। अब इसमें क्या होता है कि जब आपने एक पल्स भेजी है, मान लीजिए ये, अ, ट्रांसड्यूसर है, ठीक है, यहाँ से आपने पल्स भेजी है, अब इसने किसी एक जगह गेट बना लिया अपना, इलेक्ट्रॉनिक गेट, ठीक है, आपने इसको ट्वेल्थ में पढ़ा होगा व्हाट इज़ इलेक्ट्रॉनिक गेट, अब यहाँ पे अलाउ होगा, ठीक है, इस गेट पे, इस स्ट्रक्चर पे अब इसने क्या किया, अपना सारा ध्यान कंसंट्रेट कर लिया है इस गेट के ऊपर, ठीक है। अब जहाँ पर ये चीज़ प्रेजेंट है ना, सिर्फ ये उसी चीज़ का सिग्नल देगा, आसपास की सारी चीज़ों को ये भूल जाएगा, ठीक है, सिर्फ इसका इस चीज़ पे ध्यान है, यहाँ पे जो सिग्नल मिलेगा सिर्फ ये इसी को रिसीव करेगा, ठीक है। तो आपने एक इलेक्ट इस तरीके से हमको एक्यूरेट, बिल्कुल कहते हैं ना, एक एक्यूरेट डेप्थ का पता चलेगा। आप इसको चेंज भी कर सकते हो कि जैसे कि अब यहाँ पे है, बाद में आपने यहाँ की इन्फॉर्मेशन ले ली, फिर आपने और नीचे की इन्फॉर्मेशन ले ली, ठीक है, इस टाइप से जिस जो ट्रांसड्यूसर की एक्सिस है ना, इस एक्सिस के ऊपर आप इसको चेंज कर सकते हो। फिर आपने ट्रांसड्यूसर की लोकेशन ही चेंज कर दी, इस ये एक्सिस बना दी, फिर आपने इस डेप्थ पे ले ली, इस डेप्थ पे ले ली, तो इसके अंदर क्या है, ये इलेक्ट्रॉनिक गेट बन जाता है। इलेक्ट्रॉनिक गेट आप उसको मशीन के थ्रू बना सकते हो। इसमें क्या होगा, उस गेट की जगह है, उस गेट की लोकेशन पे ही आपको जो भी सिग्नल्स हैं आपको रिसीव होंगे, वहाँ पे क्या डेप्थ है, वहाँ पे क्या लोकेशन है, वहाँ पे क्या क्या चीज़ें हो रही है, क्या उसकी वेलोसिटी, सब कुछ आपको यहाँ पे ही मिलेगी। तो this is the most most important advantage of pulsed wave Doppler कि आपको क्या है, एक एक्यूरेट चीज़ मिल रही है, ठीक है। जैसे कि कंटिन्यूस वेव डॉपलर में था कि आपको क्या था कि सिर्फ एक अ, अल्ट्रासाउंड था, इसने यहाँ पे से भेज दी है, ट्रांसमिट कर दी और फिर इसने रिसीव कर ली है, तो इसमें सब, सब जगह का सिग्नल आ रहा था कि इस, यहाँ के ऑर्गन का भी कुछ सिग्नल, यहाँ के ऑर्गन का भी कुछ सिग्नल, तो जो, अ, सिग्नल्स हो रहे थे वो सुपर इम्पोज हो रहे थे, अध्यारोपित हो रहे थे। अब यहाँ पे क्या हो चुका है, सॉफ्टवेयर इतना डेवलप हो चुका है कि इसने क्या किया है कि इलेक्ट्रॉनिक गेट अपने इलेक्ट्रॉनिक गेट लगा दिया है। इसमें क्या होगा, उस जगह का ही आपको सिर्फ सिग्नल हमें मिलेगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा, अ, ज़्यादा नॉलेज हो जाएगी अपने एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव, तो आप इसको एक बार, अ, बस समझने के लिए एक बार समझ लीजिए, बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको पता होना चाहिए व्हाट इज़ दिस, ठीक है। तो depth selectivity is achieved by an electronic gate window. After transmission, संचरण हो गया, ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन हो गया अल्ट्रासाउंड का, उसके बाद में जो रिसीविंग ट्रांसड्यूसर होगा वो टर्न ऑन हो जाएगा, ट्रांसमिट होने के बाद में रिसीव करेगा।
Receive signals for a specific period of time, ठीक है, टर्न ऑन हो गया किसी एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के लिए, क्योंकि बाद में वापस उसको ऑफ होना, बाद में ट्रांसमिट करनी पल्स है इसलिए, ठीक है, ओवर द गेट, गेट के टाइम, गेट की जगह पर, इस जगह पर, ठीक है, गेट के लोकेशन पे। And receive signals that an originating from a specific tissue depth. अब वो सिग्नल्स को रिसीव करेगा उस स्पेसिफिक टिश्यू डेप्थ पर, and reject all other signals. तो सिर्फ ये इस जगह पे से, इस, इस जगह पे आपको मतलब सिग्नल्स को रिसीव करेगा, बाकी जितने भी सिग्नल्स हैं उनको रिजेक्ट कर देगा, ठीक है। तो इससे हमको क्या मिलेगी, एग्जैक्ट डेप्थ इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो पल्स वेव डॉपलर में आपने यही देखना है कि क्या है, एक तो पल्स वेव मिल रही है, एक ऑन टाइम है, ऑफ टाइम है, क्योंकि पहले ट्रांसमिट होना है फिर रिसीव होना है। उसके बाद में वेलोसिटी और डेप्थ दोनों इन्फॉर्मेशन मिल रही है। वेलोसिटी आप C W D D, C W D system से ले रहे हैं और जो डेप्थ है आपने पल्स इको सिस्टम से ले ली। अब इसके लिए एक ट्रांसड्यूसर काफ़ी है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्पेटियल पल्स लेंथ अगर आपने ज़्यादा, जितनी ज़्यादा होगी उतनी अच्छी फ्रिक्वेंसी शिफ्ट मिलेगी। डेप्थ सेलेक्टिविटी इलेक्ट्रॉनिक गेट से की है कि वो जो गेट होगा वहीं से रिसीविंग ट्रांसड्यूसर वहीं पर वहीं के सिग्नल्स को गेन करेगा, बाकियों को रिजेक्ट कर देगा, ठीक है, जिससे हमें डेप्थ इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल जाएगी। अब देखिए, the operator can vary the gate position to select Doppler signal from any depth along the axis of transducer. मैंने बताया कि जो ऑपरेटर है वो इस गेट की जो पोजीशन है, इलेक्ट्रॉनिक गेट की जो पोजीशन है, इसको चेंज कर सकता है ताकि आप अलग अलग डेप्थ से सारे डॉपलर सिग्नल्स ले सकें, लेकिन कहाँ पे, along the axis of transducer, transducer की एक्सिस के साथ साथ में। ट्रांसड्यूसर की लोकेशन चेंज कर लो, एक्सिस चेंज हो जाएगी, एक्सिस चेंज हो जाएगी, हर डेप्थ पे आपको डॉपलर सिग्नल मिल जाएगा। तो बेसिकली इसमें यही है, पल्स वेव डॉपलर में पल्स वेव मिल रही है, पल्स वेव मिलेगी, एक अलग से वेलोसिटी और डेप्थ दोनों इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है। और डेप्थ पे भी आप क्या, डेप्थ के लिए आपने क्या किया है, पल्स इको सिस्टम लिया है, वेलोसिटी के लिए आपने सी डब्ल्यू डी सिस्टम लिया है, इतना याद रखना आपको, ठीक है, ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाना है। एडवांटेज क्या है, identification of exact source location की एग्जैक्ट कहाँ से हमें इको मिल रही है वो लोकेशन आपको मिल जाएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया गेट के through. Depth and velocity acquired in one time. अब इसमें डेप्थ और वेलोसिटी आपको एक ही बार में मिल रही है, जैसे C D, C W D में आपको ओनली वेलोसिटी मिल रही थी, इसमें डेप्थ और वेलोसिटी एक साथ में मिल जाएगी। डिसएडवांटेज क्या है, क्वालिटी में suffer due to background news, यानी switching, sorry background noise switching. मतलब इसमें क्या है कि क्वालिटी ख़राब हो सकती है, क्यों? क्योंकि आप बार बार में स्विच कर रहे हो उसको, कि एक बार पहले पल्स वेव भेजिए, वेव भेजी, फिर उसको रोक लिया, फिर वापस वेव भेजी, फिर उसको रोक लिया, तो बार बार में स्विचिंग से क्वालिटी सफ़र हो सकती है, क्वालिटी ख़राब हो सकती है। और एलियाजिंग, एलाइजिंग का, एलाइजिंग का मतलब मैंने आपको बताया था कि मिस आइडेंटिफिकेशन हो सकता है कभी कभी, तो इसके अंदर क्या होता है कि थोड़ा बहुत मिस आइडेंटिफिकेशन सिग्नल्स का हो जाता है, ठीक है। तो ये इसका डिसएडवांटेज और इसका एडवांटेज है। यहाँ तक समझ में आया? ये दो टाइप्स मैंने आपको बता दिए, कंटिन्यूस वेव डॉपलर और पल्स वेव डॉपलर, ठीक है। तो आप में अगर इसमें इस इन दो टाइप्स में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियोस में अल, अल, दूसरे टाइप्स पढ़ेंगे, ठीक है। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe it, like it and share it. Thanks for watching.